न्यायपालिका अध्याय छह, सरकार के तीन अंग, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। पहले दो अंगों का विस्तृत अध्ययन करने के बाद हम सरकार क्या है, सरकार के मायने क्या हैं, उसके दायरा क्या है, इसके दो तिहाई अध्ययन कर चुके हैं। और इस प्रकार काफ़ी कुछ हम समझ चुके हैं सरकार का हमसे क्या सरोकार है या सरकार का सरोकार क्या है। अब हम तीसरे अंग की ओर आ रहे हैं, न्यायपालिका। न्याय शब्द जो है ये बारंबार बहुत प्राचीन काल से ये शब्द आ रहा है, न्यायपालिका या न्याय। न्याय मतलब जस्टिस, जस्टिस माने न्याय। और जो शब्द है, मूल शब्द वह है टू जज, जे यू डी जी ई, मतलब न्याय करना। वास्तव में टू जज का अर्थ है ओपिनियन देना और ओपिनियन देते हुए न्याय करना। इस प्रकार हम जज और जस्टिस शब्द में संबंध देखते हैं। एक परिवार का उदाहरण ले। आपके घर में, भारतीय समाज में खासकर जिसमें हम और आप हैं, परिवार जो है वो पैतृक पिता के डोमिनेशन से चलता है, ऐसा, ऐसी हमारे यहाँ परंपरा है। परिवार का मुखिया यानी पिता। पिता जो हैं सामान्यतया वह घर की परंपराएँ स्थापित करते हैं। परंपराओं से तात्पर्य क्या है? घर के कानून, कितने बजे उठना, दिन की दिनचर्या का टाइम टेबल एक बनाना, भोजन, संस्कार, खान पान, सामाजिक सरोकार, घर के प्रति जिम्मेदारियां, ये जो तय होता है पिताजी के नेतृत्व में मूलतः ये तय होता है। दूसरे शब्दों में इन परंपराओं को, संस्कारों को बनाना का मुख्य कार्य किसका है? पिताजी का। दूसरा, उसके बाद इसको लागू करना। उनकी इच्छा तो है कि सब सुबह उठें छह बजे, लेकिन लागू भी तो करना है। तो वो स्वयं लागू भी करेंगे और उसके बाद उनकी धर्म पत्नी या परिवार की जो मुख्य महिला है वो वो सुनिश्चित करेंगे कि ये सब लागू हो, बच्चे इन परंपराओं का पालन अनुपालन करें, संस्कारों को सीखें, रीति रिवाजों से अपने को जोड़ें। तीसरा, यदि ऐसा नहीं होता है, किसी कारणवश स्थिति ऐसी होती है कि देखा जा रहा है कि परिवार के कुछ बच्चे या कोई बच्चा इसमें से किसी परंपरा रीति रिवाज का पालन नहीं कर रहा। रात में 10 बजे सोने की परंपरा है तो उसके बदले वो 12 बजे बाहर से आ रहा है, जो घर की घर की संस्कृति के खिलाफ है। तो इसे लागू कौन, इसे इसे, इस पर अब कार्रवाई कौन करेगा? पिताजी ही करेंगे। अर्थात एक परिवार में परंपराएँ बनाना, परंपराएँ लागू करना और गलत होने पर उस पर कार्रवाई करना, ये तीनों एक ही व्यक्ति करते हैं। यदि हम इसको सरकार से इस बात की तुलना करें तो हम देखेंगे कि विधायिका भी वही है, कार्यपालिका भी वही है, और तो और न्यायपालिका भी वही है। और इस प्रकार एक ही व्यक्ति में तीनों अंग समाहित हैं। यदि हम प्राचीन काल की ओर जाएँ तो जो शासन था, राजनीतिक शासन व्यवस्था जो थी, जिसमें राजा मुखिया होता था, राजा स्वयं में कार्य विधायिका भी होता था, कार्यपालिका भी होता था और न्यायपालिका भी होता था। अर्थात वह कानून बनाता था, कानूनों को लागू करता करवाता था और साथ ही साथ उस पर न्याय भी देता था यदि कानून उचित रूप से लागू नहीं हुआ तो। तो इस प्रकार तीनों जो शक्तियाँ थीं, सरकार के तीनों अंगों की शक्तियाँ, वे पूर्व में राजा में निहित होती थी।
न्याय की यदि बात करें तो कुछ नाम हमारे जेहन में आते हैं जो न्याय के लिए बड़े प्रसिद्ध हुए। वैसे देखा जाए तो भगवान श्री राम, उनसे बड़ा न्याय करने वाला संसार में कोई नहीं हुआ, ऐसा हम लोगों का मानना है। उनके न्याय का गुणगान विभिन्न धर्म ग्रंथों के माध्यम से हम लोग करते हैं। उसके बाद न्याय की यदि बात करें तो महाभारत काल के विदुर, युधिष्ठिर और फिर बाद के राजाओं में आए तो विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, श्री चाणक्य, जिन्होंने संभवतः पहली बार न्याय के बारे में विस्तार से अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में लिखा है कि न्याय क्या है, उचित न्याय किसे कहते हैं, गैर न्यायिक व्यवहार क्या है, आदि आदि। फिर तो भारत के संदर्भ में ही ऐसे कई लोग हुए जो अपनी न्याय व्यवस्था के लिए बड़े प्रसिद्ध थे, न्यायोचित व्यवहार के लिए बड़े प्रसिद्ध थे, जिसमें हर्षवर्धन का नाम बहुत आगे है। और आते आते फिर अलाउद्दीन खलजी, जो सल्तनत काल में जो बादशाह थे, सुल्तान था, बादशाह के बदले सुल्तान शब्द उचित होगा, उसने जो न्याय व्यवस्था स्थापित की वह अपने तई एक अलग व्यवस्था थी। गत 300 वर्षों में न्याय व्यवस्था की जब बात होती है तो वास्तव में ब्रिटिश न्याय व्यवस्था की बात सबके दिमाग में आती है। अंग्रेजों के द्वारा स्थापित न्याय व्यवस्था आधुनिक विश्व की संभवतः पहली न्याय व्यवस्था हम कह सकते हैं, जिसका एक तरीके से हम लोग उसी दिशा में चलते हुए अपनी अपनी न्याय व्यवस्थाओं को और मजबूत बनाए हैं। यदि हम थोड़ा सा वापस जाएं तो कहने का तात्पर्य है कि प्राचीन काल में जब न्याय व्यवस्था की बात होती थी तो राजा सर्वोपरि, राजा ही विधायिका था, कार्यपालिका था और न्यायपालिका भी था, जिसे आज हम एक सरकार के तीन अंग कहते हैं। उस समय की सरकार राजा और राजा में ही तीनों शक्तियां निभा समाहित थी। समय के साथ जब राजतंत्र कम हुआ और लोकतंत्र आया तो बढ़ते हुए लोकतंत्र के परिणाम स्वरूप सरकार के विभिन्न अंगों का सेपरेशन भी प्रारंभ हुआ। सरकार के विभिन्न अंगों की भूमिका, रूपरेखा, उनकी शक्तियों आदि का आदि को परिभाषित करने का काम प्रारंभ हुआ और उसी के तहत फिर इस तरह के तीन अंग अंततः लोकतांत्रिक व्यवस्था में, पक्की लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार के तीन अंग आते हैं। दो अंगों का हमने अध्ययन कर लिया। इस अध्याय में हम तीसरा अंग पढ़ेंगे जिसका संबंध है न्याय से, और अर्थात न्यायपालिका, सरकार का वह अंग जो न्याय करे। न्याय का अर्थ क्या है? एक व्यक्ति की नज़र में जो न्याय है, दूसरे व्यक्ति की नज़र में वो अन्याय भी रहता है। आप अपने ही संदर्भ में देखें, कक्षाओं में, स्कूलों में कुछ निर्णय एक वर्ग को न्यायोचित लगते हैं तो वही निर्णय दूसरे वर्ग को गैर वाजिब लगते हैं। कोतवाली में हम शिकायत दर्ज करते हैं थाने में, उसके बाद मामला न्यायालय में जाता है। जिला न्यायालय में निर्णय होता है, हम संतुष्ट नहीं होते तो हम ऊपर के न्यायालय में जाते हैं। वहाँ पर भी यदि संतुष्ट नहीं है तो और ऊपर के न्यायालय में जाते हैं, जिसे सर्वोच्च न्यायालय कहते हैं भारतीय परिप्रेक्ष्य में। लेकिन कोर्ट की नज़र में, लोअर कोर्ट की नज़र में उसने जो निर्णय दिया है वह न्यायोचित है। मेरी नज़र में चूंकि वह निर्णय मेरे पक्ष में नहीं था, गैर वाजिब निकला, न्यायोचित नहीं निकला, इसलिए मैं ऊपर गया। तो न्याय शब्द जो है वह एक तरीके से रिलेटिव टर्म है। समय, काल, स्थितियां, ये सब न्याय के निर्णय को प्रभावित करती हैं। परंपराएं, रीति रिवाज, भौगोलिक स्थिति आदि आदि। पुराने जमाने में एक ही गलती के लिए अलग-अलग तरीके की सजाएं थी। अलग-अलग क्षेत्रों में क्षेत्रीय विभिन्नता के कारण या अलग-अलग जातियों में जातीय विभिन्नता के कारण और अलग-अलग कारणों से अलग-अलग सजाएं, अपराध एक। इसके आपके सामने बहुत उदाहरण हैं। तो ऐसी स्थिति में भी न्याय क्या है, कौन सा वाजिब न्याय माना जाए?
न्याय की जब बात करते हैं तो ये प्रश्न तो आता ही है। इस संबंध में एक और अंतिम बिंदु अध्याय पे हम आगे बढ़ें, वह है ये एक चित्र जो आपने बहुत से सिनेमा में देखा होगा, फिल्मों में देखा होगा। एक महिला तराजू को पकड़ी हुई है और उसका पलड़ा देखिए, तराजू का पलड़ा, उसका वजन क्या बता रहा है। ये जो चित्र है इसका संबंध न्याय से है, न्यायमूर्ति से है। इस पर हम विस्तार से आगे चर्चा करेंगे, पर ये आपको दिमाग में बैठाना जरूरी है कि यह चित्र न्याय संबंधी मामलों से जुड़ा हुआ है। आमतौर पर न्यायालय शब्द जो हमने सुना है वो आपसी मामले सुलझाने के लिए होते हैं, आपसी विवादों को सुलझाने के लिए होते हैं, लेकिन इसके अलावा भी न्यायालय के कुछ और काम हैं। केवल मामले सुलझाना ही नहीं, कुछ और काम भी हैं। जब हम न्याय की बात करते हैं तो सामाजिक न्याय होता है, एक आर्थिक न्याय, राजनैतिक न्याय और भी अन्य। इसमें सभी पहलुओं को लेकर वर्तमान में न्यायपालिका को चलना आवश्यक है। अब वर्तमान में क्योंकि हम राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी के नाते इस अध्याय का अध्ययन कर रहे हैं, हम इसके एक पहलू पर विशेष जोर देंगे न्यायपालिका के, और वह है राजनीतिक काम। आपसी विवाद दो व्यक्तियों के बीच के, दो संस्थाओं के बीच के या संस्थाओं व्यक्तियों के बीच के विवाद के निर्णय के अलावा इसका जो एक और कार्य है जिसे हम यहाँ समझने जा रहे हैं, वह है राजनीतिक मामलों का निपटारा करना, राजनीतिक कामों को लक्ष्य तक पहुंचाना, उद्देश्य तक पहुंचाना। न्यायपालिका सरकार का एक अंग है और सरकार हमेशा राजनीतिक व्यवस्था है।
भारत का सर्वोच्च न्यायालय जो दिल्ली में स्थित है, सुप्रीम कोर्ट, वह दुनिया के सबसे शक्तिशाली न्यायालयों में से एक है। और शक्तिशाली के मायने क्या हैं, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। बलशाली और शक्तिशाली में अंतर है। कितनी शक्तियाँ इस सुप्रीम कोर्ट को मिली हुई हैं? देश की सरकार और जनता के जीवन को कितनी तरह से ये न्याय व्यवस्था प्रभावित कर रही है, इसका हम अध्ययन करेंगे। भारत का संविधान का निर्माण उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में प्रारंभ होता है और 50 में संविधान लागू होता है। संविधान लागू होने के समय से ही सरकार का यह अंग न्यायपालिका एक और काम बड़ी ज़िम्मेदारी से बखूबी निभाते आया है, और वह काम है संविधान की व्याख्या करने का। संविधान की व्याख्या का अर्थ एक पंक्ति में यदि कहें तो वह यह कि संविधान की पुस्तक में जो लिखा गया है उसके अर्थ को बताना, उसके मूल अर्थ को बताना। न्यायपालिका ने संविधान की व्याख्या और ऐसा करते हुए संविधान की सुरक्षा की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो ये हमारे न्यायपालिका का एक बहुत महती कार्य भी है। 1950 में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है और तब से संविधान की व्याख्या का दबाव, व्याख्या का अहम दारोमदार सर्वोच्च न्यायालय पर आ पड़ा और सतत रूप से ऐसे मौके आते रहे जब न्यायपालिका को सर्वोच्च न्यायालय के माध्यम से संविधान की सुरक्षा को सुनिश्चित करने की ज़िम्मेदारी निभाना पड़ा। जब हमने मौलिक अध्याय, मौलिक अधिकारों से संबंधित अध्याय का अध्ययन किया था तो उसमें मैंने बताया था आपको writ, W R I T, जिसे हिंदी में कहते हैं लेख, और पाँच तरह के रिट का मैंने उल्लेख किया था। Certiorari, quo warranto, हेबियस कॉर्पस आदि आदि। ये पाँच रिट्स क्या थे? आपको यदि याद होगा, ये पाँच रिट्स का बहुत गहन संबंध हमारे मौलिक अधिकारों से है, मूलभूत अधिकारों से है। और इन रिट्स का उपयोग सर्वोच्च न्यायालय करता है ये सुनिश्चित करने के लिए कि नागरिकों के अधिकार का किसी तरह का हनन न हो। इस प्रकार कहने का तात्पर्य कि न्यायपालिका के दायित्वों में एक बहुत बड़ा दायित्व है संविधान की रक्षा, मौलिक अधिकारों की रक्षा और उसकी सुरक्षा। कुल मिलाकर इस अध्याय में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, उसकी ओर थोड़ा एक त्वरित गति से हम देखें तो पहला बिंदु है कि न्यायपालिका की जरूरत क्यों, आवश्यक क्यों, तो इसका महत्व क्या है। दूसरा, न्यायपालिका के कार्य और भूमिका। तीसरा, न्यायपालिका की स्वतंत्रता का अर्थ। न्यायपालिका के कार्यों के संबंध में मैंने कुछ इशारे कर दिए आपको, जिम्मेदारियाँ क्या निभाता है। जहाँ न्यायपालिका से जुड़े हुए विभिन्न बिंदुओं के अध्ययन को क्रमवार करने की श्रृंखला में सबसे पहला हमारा जो विषय है वह है इम्पोर्टेंस ऑफ judiciary, न्यायपालिका का महत्व। एक पारिवारिक परिप्रेक्ष्य में आप सोचें कि यदि गलत परंपरा, गलत कार्य, गलत रीति रिवाज का पालन कोई कर रहा हो और उस पर कोई कार्रवाई ना हो घर में, तो स्थिति कैसी होगी घर की? बद से बदतर। व्यवस्था नाम की चीज नहीं रहेगी। और यदि व्यवस्था नहीं है तो ऐसी स्थिति में कोई भी अंग ढंग से काम नहीं करेगा। सरकार के संदर्भ में यदि हम बात करें तो यदि न्याय व्यवस्था ना हो या कोई ऐसा अंग ना हो जो रॉन्ग डूअर को सजा दे, जो सतत रूप से सरकार की कार्यशैली पर नज़र रखे, तो सरकार तो कुछ भी कर बैठेगी, विधायिका कुछ भी कानून बनाएगी, कार्यपालिका कैसे भी तरीके से अपने कार्य करेगी। कार्यपालिका और विधायिका उचित तरीके से कार्य कर रहे हैं कि नहीं, परिवार के सभी सदस्य उचित तरीके से कार्य कर रहे हैं कि नहीं, ये देखने का कार्य जैसे परिवार में परिवार के मुखिया का होता है, उसी प्रकार न्यायपालिका के बिना सरकार अव्यवस्थित हो जाएगी। न्यायपालिका सरकार का तीसरा अंग है। कहने को तो तीसरा, पर इसका अस्तित्व संभवतः सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। किसी न किसी रूप में इसके अस्तित्व की ज़रूरत पड़ेगी ही। अधिनायक तंत्र की यदि हम बात करें, जिसमें तानाशाह होते हैं या राजतंत्र होता है, उसमें जैसा मैंने बताया कि कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका तीनों एक ही व्यक्ति में समाहित रहता है, एक ही अंग के रूप में रहता है, परंतु लोकतांत्रिक सरकार में ऐसा नहीं है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में ये ज़रूरी है कि न्याय व्यवस्था एक अलग अंग रहे। फिर यदि मैं परिवार की बात करूँ तो परिवार में पिताजी ने यदि कोई कार्य गलत होते हुए पाया, रीति रिवाजों से अलग होते हुए पाया और उस पर कार्रवाई करते हैं, तो संभावना है कि जिस पर कार्रवाई की गई उसे यह लगे, उसे इस बात का क्लेश हो कि पिताजी ने अपने स्वयं के विवेक के आधार पे एक को सजा दी है, एक को नहीं दी, जबकि दोष दोनों का समान था। और इसकी संभावना भी होगी, हो सकता है पिताजी के हृदय के निकट उन दो दोषियों में से एक ज़्यादा निकट हो। ऐसी स्थिति क्यों उत्पन्न होती है? क्योंकि मुखिया जो है वह स्वयं विधायिका भी है, कार्यपालिका भी है और न्यायपालिका भी है। सरकार के मामले में ऐसा ना हो, सबके साथ समान न्याय हो, इसके लिए सुनिश्चित किया गया है कि सरकार का तीसरा अंग न्यायपालिका एक स्वतंत्र अंग रहे। लोकतांत्रिक सरकार में खासकर एक पृथक अंग के रूप में कार्य करने की इसकी बहुत आवश्यकता है। और तो और लोकतांत्रिक व्यवस्था में न्यायपालिका अन्य तंत्रों की तुलना में ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाती है।
क्योंकि न्यायपालिका के बिना हम किसी व्यवस्था की कल्पना ही नहीं कर सकते, सब अव्यवस्थित रहेगा। इसलिए न्यायपालिका संभवतः सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। डॉक्टर गार्नर, उन्होंने कहा है, कोई भी समाज बिना विधायी व्यवस्था के रह सकता है। बिना विधायी व्यवस्था के कोई भी समाज रह सकता है, यह बात तो समझ में आ सकती है, परंतु किसी ऐसे सभ्य राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती जिसमें न्यायपालिका की कोई व्यवस्था न हो। अर्थात यदि न्यायपालिका है तभी सभ्य राज्य, सिविलाइज्ड सोसाइटी की संभावना है। बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है समझने के लिए। सभ्य राज्य की कल्पना बिना न्यायपालिका के असंभव। राज्य में व्यवस्थापिका और कार्यपालिका की व्यवस्था चाहे कितनी भी अच्छी क्यों न हो, कितनी भी पूर्ण क्यों न हो, कितनी भी विस्तारित क्यों न हो, लेकिन एक न्यायपालिका यदि नहीं हो तो नागरिकों की स्वतंत्रता का अतिक्रमण होगा, नागरिकों के अतिक्रमण के अलावा कानूनों का उल्लंघन होगा और केओस, अव्यवस्था, डिसऑर्डर चारों तरफ दिखाई देगा। भले ही वो व्यक्ति हो या राज्य, ये जो भावना है, व्यक्ति हो या राज्य को दंडित करने वाले नागरिकों की रक्षा करने का काम न्यायपालिका करती है, भले ही वो व्यक्ति हो या राज्य। न्यायपालिका ही कानूनों की व्याख्या करके नागरिकों की स्वतंत्रता का अतिक्रमण, कानूनों का उल्लंघन करने वालों को सजा और नागरिकों की स्वतंत्रता की रक्षा सब कार्य करती है। लॉर्ड ब्राइस, दूसरे राजनीतिवेत्ता, यदि कानून को बेईमानी, दुर्बलता या अस्थिरता के साथ क्रियान्वित किया गया है तो व्यवस्था की सुरक्षा नहीं रहेगी, क्योंकि अपराधियों का जितना दमन दंड के सुनिश्चित होने से होता है उतना उसकी कठोरता से नहीं। अर्थात दंड का भय जो मात्र न्यायपालिका से मिलेगा वही व्यवस्था को व्यवस्थित बनाए रखता है, अन्यथा नहीं। कितनी भी विधायिका कितने भी कानून क्यों ना बना ले, कितने भी कड़े कानून क्यों बना ले, और कार्यपालिका उन कड़े से कड़े कानूनों को कितनी भी कड़ाई से लागू क्यों ना करे, ये कड़ाई तभी मायने रखेगी जब इसका पालन न करने वालों को दंडित किया जा रहा हो। यदि दंड का भय नहीं है तो कड़ाई किस बात की, सख्ती किस बात की? तो दंड का भय न्यायपालिका से आता है, यही साबित करता है कि न्यायपालिका कितनी महत्वपूर्ण है। लॉर्ड ब्राइस ने आगे लिखा है कि न्याय विभाग की कुशलता उससे बढ़कर सरकार की श्रेष्ठता की कोई अन्य कसौटी नहीं। अर्थात हम न्याय विभाग को देखें, यदि हमको सरकार को समझना हो तो, सरकार की गुणवत्ता को जानना हो तो न्याय विभाग की कुशलता की ओर नज़र डालें, क्योंकि अन्य किसी भी चीज़ से नागरिक की सुरक्षा और हितों का ख्याल नहीं किया जा सकता, हितों पर प्रभाव नहीं पड़ता। जितना कि उसके ज्ञान से कि एक निश्चित, शीघ्र और निष्पक्ष न्याय प्रशासन पर निर्भर रहेगा। तो इस प्रकार यदि हमें सरकार को समझना है, यदि हमको सरकार के स्तर को जानना है, किसी देश की राजनीतिक व्यवस्था के स्तर को समझना है, तो उसकी न्याय व्यवस्था को देख लें, उसका अध्ययन कर लें, तो सब स्पष्ट हो जाएगा कि व्यवस्थापिका किस तरीके से काम कर रही है, कार्यपालिका कितनी बखूबी अपना दायित्व निभा रही है, ये न्यायपालिका के अध्ययन से स्पष्ट हो जाएगा।